Hello students, welcome back to my channel तो आज के क्लास में हम डिसकस करने वाले हैं रोल आफ हर बीन कॉस्मेटिक्स में हेर केर प्रोड़क्स के बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं हर्बल कॉस्मेटिक फॉर हेर केर अब इसमें हम लोग जैसे देखने वाले हैं कि जो हर्बल प्रोड़क्ट है, जो प्लांट है उसका हेर केर प्रोड़क्स में क्या रोल है तो उसके बारे माँच के क्लास में हम लोग डिसकस करने वाले हैं तो इसमें इंट्रोड़क्शन बोला जा रहा है हेर नरिश्मेंट एंड ग्रूमिंग एड्स and have become increasingly popular throughout the world मतलब इसमें जैसे बोला जा रहे है कि जो हमारा हेर निरिश्मेंट मतलब हमारे बालों को पोर्शन देने के लिए हमारे बालों को ग्रॉमिंग करने के लिए इस चीज का जो है यूज जो है बहुत ही तेजी से क्या कर रहे है कि लिए है लोचन आ मेंकनशन के लिए तो फिर यूज पर चाहता है यह के लिए बोलत जा रहे हैं मतल तो फिर लिएनी है्यज रेंजक्वल, आज़र है, मगवारा, एकगा शोटीज के लिए अब जैसे बोला जा रहा है कि कई सारे नंबर ओफ हर्बल प्रांट का जो है यूज किया जाता है कि इस चीज के लिए हेर केर फार्मुलेशन के लिए अब जैसे आगे देखें हेर केर फार्मुलेशन केन बी क्लासिफाइड इन इसको कई कुछ गुप में इसको क्लासिफाइड के गए हेर केर फार्मुलेशन को उसमें फस्ट ग्रूप है हमारा प्लांट यूज एं हेर क्लीजर मतलब कि प्लांट का यूज करें किस सीज के लिए हेर को बालों को साफ करने के लिए इसके बालों को पॉर्षन देनी के लिए जो प्लांट सोर्स का यूज करते हैं उसके बारे में तो फर्स्त है हमारा चीज है इसको याद करने वाला चीज है हम लोग इसके जो हिंदी मिनिंग से उसको ही बस देखेंगे ठीक है तो फिर इसमें जैसे बॉला जा रहा शीका का ही हो गया बीही हो गया रीठा मेथी तो इन सब चीजों का यूज किया जाता है हेर क्लींजिंग के रूप में सेके लिकर हो गया बीही हो गया भरिंग राज हो गया गुड़हल हो गया हीना हो गया तो यह सब चीज है हम लोग हेर डाइंग एजन के रूप में यूज करते हैं जैसे इसमें देखें थर्ड है हमारा एंटिडंटर फेजन के रूप में जिस चीज के यूज करते हैं जिस प्ल प्रिंग राज हो गया शहतूत हो गया जतामांसी आमला हो गया तो इन सब चीजों से बाल वह बहुत ही स्टॉंग होते हैं उसको पोशन मिलता है ठीक है अब फिर्स है हमारा हीना हीना के बारे में इसका इंट्रोडक्षन जैसे देख लेते हैं तो फिर इसमें बोला जा रहा अब इसमें जैसे बोला जा रहा है कि इसको हम लोग कहां से अप्टेन करते हैं ड्राइड लिवच रहता है सुखा पत्ता जैसे बोल सकते हैं लाशोनिया इनर्मिश का बिलॉंगिंग टू फिमली यह किस फैमिली से बिलॉंग करता है लाइथ्रेश फैमिली से यह जो है ही जिती की जाती है, कैमिकल कॉंस्टेन्ट्स के बारे में जैसे देखे तो इसमें बोला जा रहा है इसमें जैसे बोला जा रहा है जो क्या होता है डिसॉल होता है एक रिड कलर को प्रोडियूस करता है हीना लीफ also contain flavonoid, coumarines and xanthones, अब यह जो हीना है यह क्या क्या contain करता है? Flavonoids contain करता है, coumarines contain करता है and xanthones को contain करता है. यह सब कुछ chemical constituents हैं जो हीना जो है contain करकर रखता है. Other chemical constituents के बारे में जैसे देखें तो फिर other constituents present are तो यह सब जो है chemical constituents है जो हमारा जो हीना जो है वो क्या करता है इन सब chemical constituents को contain करके रखता है अब आगे जैसे देखे हीना use for hair care अब जैसे hair care में हीना का क्या use होता है तो उसमें first है हमारा making hair stronger यह हमारे बालों को strong बनाने काम करता है increasing the hair volume यह हमारे बालों का जो volume रहता है उसको बढ़ाने काम करता है second जैसे बोला जा रहा है resistance to hair break यह क्या करता है हमारे बालों को टूटने से रोकता है and use as regular dye अब इसको हम लोग regular dye के base पर भी इस चीज़ कर सकते हैं anti dandruff effect यह का करता है हमारे बालों के अंदर जो हमारी scales में dandruff हो जाते है उसको रोकने का काम भी करता है reduce some inflammation यह inflammation को भी का करता है कम करने का काम करता है अब आगे है हमारा आमला आमला के बारे हम जैसे देखें तो इसमें introduction बोला जा रहा है it is fresh and dried fruit of ambelly का official is belonging to family of euphorbiasis अब यह जो है एक तरीके का dried fruit रहता है मतलब कि सूखा फल रहता है जिस सुखा फल रहता है जिसको किस से obtain करते हैं यह किस family से बिलॉंग करता है euphorbiasis family से बिलॉंग करता है तो यह सब चीज को आप लोग को याद रखना है आगे जैसे देखें इसमें बोला जा रहा है आगे जैसे देखें इसमें हम लोग को समझने में easy हो जाता है इसलिए इसको मैंने लिख दिया है आप लोग के समझने के लिए अब इसमें जैसे देखें कि जो हमारा fruit रहता है आमला उसका जो surface रहता है वो काफी smooth रहता है मतलब कि चिकना रहता है shiny रहता है और इसमें six vertical furos five रहता है कैसायला मतलब यह रहता है कि हम लोग कोई चीज जैसा खाते है जो थोड़ा सा कड़वा भी रहा है और वो गले से उतरता ना रहता है तो उसको क्या बोला जाता है गैलिक एसीड इलेजिक एसीड और फाइलेंबिलीन जो है यह सब चीजों को चैमिकल कॉंस्टेंट को जो आउला रहता है वो क्या करता है अब आगे इसके यूज के बारें जैसे देखें अब जैसे इसमें बोला जा रहा है यूज में तो फिर इसमें यूज में क्या क्या यूज करते हैं एंटी फंगल एक्टिविटी इसमें प्रेजिंस रहती है एंटी बैक्टिरियल एक्टिविटी शो करता है एंटी आक्सि इसनर्स में यूज़ के जाता है, hair's shampoo में यूज़ के जाता है, hair tonics में यूज़ के जाता है and hair oils मेंaint आएला का यूज़ के जाता है Benefits जैसे देखें, इसका जो love जैसे देखें तो फिर इसमें बोला जा रहा है, nourish hair making thicker and stronger देता है साथ ही साथ ही रूदू को मोटा बनाने काम करते हैं ठीकर बनाधा है और स्ट्रॉंग बनाने काम करते ठीक है? उसको रोकने का काम करता है, इस तरीके से बोल सकते हूं last जैसे देखें, it helps to control dendroff, यह हमारे बालों में जो dendroff होता है उसको control करने का काम भी जो है आमला जो है वो करता है, तो इस तरीके से इसके benefits है, इसके use है I hope आप लोग को अच्छे से समझ आ गया होगा अगर आज का वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा भी हलप उड़ा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड को सेयर करें and thanks for watching this video